डीप में पूछा गया है।
जय हिंद।
तो यहाँ।
मैं मानिक नायक आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर welcome करता हूँ। आज हम लोग SSC CGL का सेट नंबर 19 को यहाँ पे डिस्कस करेंगे और टोटल आपको पता है कि 40 सेट में एग्जाम हुआ है और इस सेट का 19 नंबर सेट को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं अपने डिस्कशन को। पहला क्वेश्चन है हमारा, अगस्त 2022 में केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई नमस्ते योजना का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य है? तो नमस्ते योजना क्या है आपका? पहला है आपका भारत में स्वच्छता कार्यक्रम में शून्य मौत, ये सही बात है। स्वच्छता कर्मचारियों को स्वयं सहायता समूह में एकत्रित किया जाता है और स्वच्छता उद्यम चलाने के लिए सशक्त किया जाता है। तो फॉरवर्ड और अफर्मेटिव सेंटेंस है तो आपका दोनों ही स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, आपका करेक्ट हो जाएगा। दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे क्या है, नमस्ते योजना से संबंधित है, करेक्ट है। नेक्स्ट है, who among the following is launch the US startup Setu programme. तो यूएस स्टार्टअप सेतु प्रोग्राम को किसने लॉन्च किया है? तो आपका पीयूष गोयल ने क्या किया, लॉन्च किया है। तो यूएस स्टार्टअप सेतु प्रोग्राम जो है किसने स्टार्ट किया? तो पीयूष गोयल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 2011 जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरों की संख्या कितने मिलियन है? तो ये आपका सात सौ तिरसठ पॉइंट पाँच मिलियन है। काफ़ी काफ़ी टफ क्वेश्चन है ये। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरों की संख्या कितनी है, कितनी मिलियन है? सात सौ तिरसठ पॉइंट पाँच मिलियन हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक अम्ल क्षारक सूचक है? तो ये है आपका लिटमस भी होता है और आपका हल्दी भी होता है, दोनों ही आपका करेक्ट आंसर है। अम्ल क्षारक सूचक है आपका, दोनों ही एक तरह का इंडिकेटर है, ठीक है, और दोनों ही क्या है, एक तरह का नेचुरल इंडिकेटर कह सकते हैं इसको। वन एंड टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम शब्द निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो इकोसिस्टम जो है टांसले के द्वारा। देखिए देखिए आपको समझिएगा कि इकोलॉजी, इकोलॉजी है और एक और इकोसिस्टम, इकोसिस्टम तो इकोलॉजी में एल आता है तो अर्नेस्ट हैकेल में आ जाएगा, अर्नेस्ट हैकेल, हैकेल में एल आता है तो यहाँ पे भी एल आ जाएगा। इकोलॉजी में अर्नेस्ट हैकेल हो जाएगा और इकोसिस्टम में टी आता है तो टांसले हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत आसान तरीका है पहचाने का। तो इकोसिस्टम शब्द जो है आपका टांसले ने दिया था। नेक्स्ट है, माता पिता या अभिभावक का मौलिक कर्तव्य है कि वो अपने छः वर्ष से कम यानी छोटे यानी छः वर्ष से फोर्टीन ईयर के बच्चे को अपने आश्रित जैसे भी मामला हो कुछ शिक्षा अवसर प्रदान करेगा। तो छः से चौदह साल के बच्चों को माता पिता या अभिभावक का मौलिक कर्तव्य है कि वो अपने छः से छः वर्ष से चौदह वर्ष के बच्चे अपने या अपने आश्रित जैसा भी मामला हो शिक्षा का अवसर प्रदान करेगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए फोर्टीन वर्ष हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला संगीतकार थी? तो ये आपका तन्वी शाह थी। निम्नलिखित में से कौन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला संगीतकार थी? तो तन्वी शाह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, भारत का चुनाव आयोग पहली बार कब बहुसदस्यीय निकाय बना था? तो ये बना था 1989 में। इससे पहले वन, एक मेंबर थे यहाँ पे, चुना, ए, एक इलेक्शन कमिश्नर थे, बाकी जो है आपका उन्नीस सौ नवासी से तीन इलेक्शन कमिश्नर बन गए और यहाँ पे वोटिंग एज भी इस टाइम इक्कीस से अट्ठारह कर दिया गया था।
नेक्स्ट है सहारा मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो सहारा कहाँ पे? तो अफ्रीका में। वेरी इजी क्वेश्चन था। सहारा मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में है? तो अफ्रीका महाद्वीप में है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली की उत्पत्ति दक्षिण भारत में नहीं हुई है? तो दक्षिण भारत में भरतनाट्यम है, तमिलनाडु में, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश हो जाएगा और कथकली आपका केरल हो जाएगा। तो सत्रिय जो आपका कहाँ पे? नॉर्थ ईस्ट में आसाम में होता है। सत्रिय कहाँ पे? आसाम का है। निम्नलिखित में से क्या आर्यभट्ट से संबंधित नहीं है? तो आर्यभट्ट से संबंधित क्या क्या है वो देख लेते हैं। ग्रहण के बारे में एक वैज्ञानिक तर्क विकसित किया था आर्यभट्ट ने। ऐसा कहा कि दिन और रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर चक्कर काटने की वजह से होता है आर्यभट्ट ने। एक वृत्ति की परिधि के मापने की विधि ढूंढ निकाली आर्यभट्ट आर्यभट्ट ने। और यहाँ पे ये शल्य चिकित्सा ये ऐसा कुछ नहीं था। तो यहाँ पे आपको ये याद होना चाहिए, ये तीनों याद होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है मान्य खेत के कृष्ण तृतीय का संबंध किस राजवंश से था? तो मान्य खेत जो आपका इसके तृतीय कृष्ण तृतीय जो थे राष्ट्रकूट वंश से थे। तो मान्य खेत के तृतीय कृष्ण तृतीय का संबंध जो था आपका राष्ट्रकूट वंश से था। ऑप्शन वन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है सोडियम क्लोराइड के क्रिस्टल जालक में सोडियम आयन को कितने ऋणा ऋणायन घेरते हैं? तो ये है छः आयन। सोडियम क्लोराइड के क्रिस्टल जालक में सोडियम आयन को कितने ऋणा ऋणायन घेरते हैं? तो सिक्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ग्रीष्मकाल और शीतकालीन ओलंपिक योजनाओं के बीच कितने वर्ष का अंतर होता है? तो ये होता है आपका दो वर्षों का अंतर होता है। ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक योजनाओं के बीच कितने वर्षों का अंतर होता है? तो आपका दो वर्षों का अंतर होता है। किसी अर्थव्यवस्था के भुगतान संतुलन खाते का संबंध जो होता है बाह्य क्षेत्र से होता है। किसी अर्थव्यवस्था के भुगतान संतुलन खाते का संबंध जो है बाह्य क्षेत्र से होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है। 2013 में केरल सरकार के राज्य वार्षिक पुरस्कार निशा गांधी पुरस्कारम का प्रथम प्राप्तकर्ता निम्नलिखित में से कौन था? तो आपका मृणालिनी साराभाई थी। मृणालिनी साराभाई। फिर से देख लेते हैं। 2013 में केरल सरकार के राज्य वार्षिक पुरस्कार निराश नि, निशा गांधी पुरस्कारम का प्रथम प्राप्तकर्ता निम्नलिखित में से कौन थी? तो आपका मृणालिनी साराभाई ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Identify the steps that is not the part of demo decomposition. Decomposition में कौन सा नहीं आता है? तो आपका सॉइल इरोजन। तो identify the step that is not in part of decomposition. Decomposition का कौन सा पार्ट नहीं है? तो आपका सॉइल इरोजन नहीं है, बाकी कैटाबॉलिज्म है, लीचिंग है और ह्यूमिफिकेशन है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में शंकुधारी पेड़ पाए जाते हैं? तो शंकुधारी पेड़ जो आपका उत्तराखंड में पाया जाएगा, जहाँ पे बर्फ जमा होता है।
निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में शंकुधारी पेड़ पाया जाता है? तो उत्तराखंड में पाया जाता है। तो बिहार में मिलेगा नहीं, उत्तर प्रदेश में मिलेगा नहीं, मध्य प्रदेश में नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या ग्रामीण बैंकों की संस्थागत संरचना का भाग नहीं है? तो यह है आपका साहूकार। निम्नलिखित में से क्या ग्रामीण बैंकिंग की संस्थागत संरचना का भाग नहीं है? तो साहूकार नहीं है। नेक्स्ट है, नागभट्टम निम्नलिखित में से किस राजवंश के राजा थे? तो प्रतिहार प्रतिहार वंश के थे। नागभट्ट जो थे किस राजवंश से संबंधित थे? तो प्रतिहार डायनेस्टी से थे। नेक्स्ट है, अप्रैल 2022 में 126 अतिरिक्त शहरों में स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम शुरू किया गया है। इस कार्यक्रम का क्या लक्ष्य है? तो आपका सामाजिक सुरक्षा के लाभ पहुंचाना है। सामाजिक सामाजिक सुरक्षा के लाभ पहुंचाना है। तो कितने शहर में? 126 शहरों में दिया गया। कौन सा योजना? स्व, स्व, स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम। फिर जो है आपका प्लासी का युद्ध इंग्लिश कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच में किस वर्ष लड़ा गया था? तो सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया था। प्लासी का युद्ध इंग्लिश कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच में सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया था। प्लाज्मिड डीएनए के कार्य की पहचान करना है तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका जीवाणुओं के कुछ विशिष्ट समलक्षणीय लक्षण प्रदान करना हो जाएगा। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं इसको। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे देश के 2022 के एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप की मेजबानी की जहां रवि दहिया स्वर्ण पदक जीतने की हैट्रिक लगाने वाले पहले भारतीय फ्री स्टाइल पहलवान बने थे? तो उलन बतौर मंगोलिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा ये आपका करंट अफेयर से रिलेटेड था। तो निम्नलिखित में से किस देश में 2022 की एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप की मेजबानी की जहां रवि दहिया स्वर्ण पदक जीतने की हैट्रिक लगाने वाले पहले भारतीय फ्री स्टाइल पहलवान बने थे? उलन बतौर मंगोलिया में। और हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1971 में पद्म विभूषण पुरस्कार जीता था? तो उदय शंकर ने जीता था। निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1971 में पद्म विभूषण पुरस्कार जीता था? तो उदय शंकर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आज का सेट नंबर 19 का हम लोग 25 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।